Hello everyone, uh, welcome to Chemophilous Lorika. Hopefully you all are fine. सर्दियाँ बढ़ गई हैं तो कपड़े अच्छे से पहन के रखना, ठंड से बचा के रखना खुद को, क्योंकि एक बार सर्दी लगी तो मैं ये तो नहीं कहूँगी कोरोना पकड़ेगा, बट हाँ बीमारी पकड़ सकती है, है ना। और आजकल कोरोना का फेज़ जो चला हुआ है उसमें लोग डर बहुत रहे हैं पहले ही सर्दी जुकाम खांसी छींक से। किसी को नॉर्मल वायरल भी होता है तो ऐसा लगता है बस तू दूर रहे। घर में भी एक्चुअली हमारे घर में तो ऐसा नहीं है, बट कईयों के यहाँ ऐसा सुनने में आया, जोक बन जाता है कि अगर किसी एक को थोड़ी बहुत भी खांसी जुकाम है उसको क्वारंटीन कर दिया जाता है कि तू अपने कमरे से बाहर मत निकल। सो, ऐसा फेज चला हुआ है, इसीलिए सर्दी से बच के रहो, वरना जिसके जो भी यार दोस्त होंगे वो दूर दूर भागेंगे, कोई पास नहीं आएगा। ठीक है यार, क्या बोल रही थी मैं, सारा फ्लो ही तोड़वा दिया। मतलब लोग इतने बेवकूफ़ है ना रेजिडेंशियल एरिया में, पता नहीं, एक तो मुझे समझ नहीं आता लड़के जो बाइक में से साइलेंसर हटवा के फटफट फटफट करके जाते हैं ना, I really <laughs> मतलब मुझे सच में नहीं समझ में आता कि ऐसा क्यों करते हैं, क्या मतलब लोग उनकी तरफ ज़्यादा देखें, बट जो भी सोचा उनकी, इट्स कहना नहीं चाहिए कुछ, डैश डैश डैश, तुम लोग अपने आप समझ लो, ठीक है। और सारा फ्लो ख़राब कर दिया, क्या बोल रही थी मैं, हाँ I was saying कि आप लोग अपने आप को ठंड से बचा के रखना, क्योंकि यार दोस्त फिर पास नहीं आएंगे, दूर भागेंगे ज़्यादा, तो ठीक है, इसलिए समझदार को इशारा काफ़ी। और इन्हीं शब्दों के साथ लेक्चर स्टार्ट करते हैं, मस्ती बहुत हो गई, ठीक है। इससे पहले कि कोई और अभी इसी तरह से साइलेंसर लेके अपनी बाइक इस तरह से लेके जाए, या कोई आसपास वाले फंक्शन होता है ना, इतनी ज़ोर ज़ोर से गाना बजाते हैं, सोचना पड़ता है कि कब शूट की जाए वीडियो। मतलब लिटरली एक तो वैसे यार इतना हेक्टिक चला है मेरा, और थोड़ा सा आज मैं ऐसे लो फील कर रही थी। एंड सीरियसली इस वीडियो को शूट करने से पहले ना, जब ये वीडियो निकलेगी आपको, आप लोग सुनोगे तो मैं बताती हूँ हुआ क्या एक्चुअली। थोड़ी देर पहले जब मुझे शूट करना था उससे पहले मुझे लग रहा था बहुत लो सा फील कर रही थी, motivation नहीं आ रही, क्या करना यार, अच्छा वीडियो बनाना है, पढ़ाना है, ओके लाइक that. होता है ना कभी कभी आप नहीं पॉजिटिव फील करते हो, पॉजिटिव वाइब्स आपको चाहिए होती है। तब तक ये साइलेंसर वाले भैया जो जा रहे थे उन्होंने पॉजिटिव वाइब तो नहीं दी, बट हाँ कंटेंट ज़रूर दे दिया कि आप इस पर भी ज़रूर बोल सकते हैं। बाकी motivation देना, हैप्पीनेस, स्माइल, वो सब मेरे चेहरे पे लाने वाले तो मेरी ऑडियंस ही है। और ऑडियंस जब तक comment section में कुछ बताएगी नहीं, कुछ अपने व्यूज़, रिव्यूज़ और लाइक्स शेयर्स नहीं आएंगे, या जो भी whatever you want to say, अगर आप नहीं बताओगे तो थोड़ा सा तो मुझे लगता है कि यार काम ठंडा चला है, थोड़ा मज़ा सा नहीं आ रहा है ना, थोड़ा गर्म करना <laughs> पड़ेगा। तो वो वाली चीज़ है कि आपको अगर जब तक चैनल पे ओवरऑल, क्योंकि नो डाउट आप पैशन के साथ पढ़ाते हो, बट अगर आपको कभी कभी ऐसा लगने लगे ना यार बच्चे पढ़ नहीं रहे क्या, मैं बेकार बना रही हूँ क्या वीडियो, या मैं ढंग से नहीं पढ़ा रही, मतलब समटाइम्स you doubt yourself, तो वो वाली चीज़ है। तो अब ये आप लोग बताओगे कि जो मैं डाउट कर रही हूँ अपने ऊपर वो सही है कि गलत है, मुझे क्या करना चाहिए, डाउट करना चाहिए नहीं करना चाहिए, और जस्ट कीप ऑन गोइंग, जैसी मेहनत कर रही हूँ करते रहूँ, जो भी है, जो भी बताना चाहते हो, anything you can tell me in the comment section and बताना ज़रूर, मुझे इंतज़ार रहेगा, ठीक है। बस अब स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर। लेक्चर में हमारा चला हुआ था जो चैप्टर, उसमें हमारा नेक्स्ट टॉपिक है ideal and non ideal solution, ठीक है।
तो देखो भाई, पहले तो ज़िंदगी में सबसे बड़ी बात आइडियल वर्ड से मुझे याद आ गया, कुछ भी आइडियल नहीं होता है, है ना, और बिकॉज परफेक्ट कोई भी नहीं होता है, है ना। परफेक्शन के लिए आप ट्राई कर सकते हो, बट परफेक्ट सिर्फ भगवान हो सकता है, खुदा हो सकता है ना। अ, तो अब यहाँ पे मैं रिलीजन की बात नहीं करी, I am just saying God means God, because वो किसी का भी हो सकता है ना, उसमें रिलीजन को लेके कोई बात नहीं है। बट हाँ, इंसानों से तो गलती होती है, राइट। जैसे मैं हूँ, अक्सर कुछ ना कुछ गलती करती रहती हूँ। मुझे लगता है आप जब मैं वीडियो पे पढ़ा रही हूँ, अगर कोई बहुत माइन्यूटली ऑब्जर्व करे, हो सकता है इसमें कितनी गलतियाँ होती होंगी, और मैं पहले इसलिए अपोलोजाइज करती हूँ कि जो भी हो गलती माफ़ करना भाई, ठीक है। और सबसे गलतियाँ होती हैं, मुझसे भी होती हैं। सो आइडियल वाली चीज़ जो है, आप भी बता सकते हो कमेंट सेक्शन में, आप क्या सोचते हो इसके बारे में, अबाउट परफेक्शन, बीइंग आइडियलिस्टिक, क्या कोई है या हो सकता है लाइक दैट वे, राइट। क्योंकि परफेक्ट कुछ नहीं हो सकता, मेरा तो यही मानना है। आपका क्या मानना है? हो सकता है आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे जो बोलते होंगे I am perfect, I am my kind of perfect, like that way. हाँ, ये ज़रूर हो सकता है माई काइंड ऑफ परफेक्ट, कि जो आपने सोचा हुआ है कि हाँ ये सारी चीज़ हमारे लिए ठीक है, बेस्ट है काइंड ऑफ, वो ज़रूर हो सकता है। तो जितनी बकवास करी थी मैंने कर ली, <laughs> बहुत हुआ, अब हम चैप्टर पढ़ लेते हैं। अच्छा, चैप्टर में देखो सबसे पहले आइडल नॉन आइडल सॉल्यूशन। इससे पहले जो आपने लॉज पढ़े हैं ना, एंड, uh, उससे कनेक्टिंग ही है, ठीक। आइडल सॉल्यूशन का मतलब क्या है? वो सॉल्यूशन जिसमें हर एक कंपोनेंट रॉयल्स लॉ को ओबे करेगा, राइट। हमने इससे पहले यही लॉ पढ़ा था ना, वो जो वो आपका सॉल्यूशन जिसमें हर एक कंपोनेंट रॉयल्स लॉ को ओबे करे and even all conditions of temperature and concentration पे, ठीक है। आप कोई भी चेंजेस लेके आते हो तो भी वो रॉयल्स लॉ ओबे कर रहा है। अब एक्चुअल में तो ये पॉसिबल नहीं है ना, दैट्स वाई इसीलिए कहा जाता है ideal solution is very rare to find, ठीक है। हम नहीं कह सकते कि सॉल्यूशन आइडल है। कॉन्सेंट्रेशन टेम्परेचर चेंज ना होना, चेंज होने से सारे हमेशा वो हर कंडीशन पे रॉयल्स लॉ फॉलो कर पाए ज़रूरी नहीं है, ठीक। तो कंडीशंस क्या है आइडल सॉल्यूशन की? कंडीशन ये है कि आपका कोई वॉल्यूम में चेंज नहीं आएगा मिक्स करने पे दो कंपोनेंट्स को। सपोज आपने एक का 50 एम एल लिया, एक का 50 एम एल, तो जो आपका रिजल्टिंग सॉल्यूशन है वो 100 एम एल ही होना चाहिए, ठीक है। Delta V mixing is zero, mix करने पे कोई वॉल्यूम में चेंज नहीं आना चाहिए। दूसरा, एंथैल्पी का कोई चेंज नहीं आना। एक बार को हम सोच सकते हैं कि ठीक है भाई वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आया, इन केस एंथैल्पी का तो जरूरी नहीं है कि कोई चेंज ही ना आए। अब आप रिएक्शन हो रही है, दो कंपोनेंट्स आप मिक्स कर रहे हो, रिएक्शन हुई, एक्सोथर्मिक एंडोथर्मिक यूजुअली एटलीस्ट कुछ अमाउंट में तो हो गई, तो डेल्टा एच मिक्सिंग जीरो हो, है ना। ये दो, वैसे हम ये कह सकते हैं कि कंडीशंस हैं कि कोई एंथैल्पी में चेंज ना हो जब दो कंपोनेंट्स को मिक्स करें और वॉल्यूम में चेंज ना हो। अगर ऐसा होता है देन वो आपका सॉल्यूशन कहलाता है आइडियल सॉल्यूशन, ठीक है। अब दूसरी तरह से हम क्या कह सकते हैं आइडियल सॉल्यूशन को, कि ये इसी जो कंडीशंस हैं इन्हीं के टर्म में डिफाइन कर दिया गया कि जब आप सॉल्यूट और सॉल्वेंट को मिक्स करते हो किसी भी प्रपोर्शन में, सॉल्यूट ज़्यादा लिया सॉल्वेंट कम, सॉल्वेंट ज़्यादा सॉल्यूट कम, एनी काइंड ऑफ प्रपोर्शन, उस केस में आपका वॉल्यूम और एंथैल्पी चेंज नहीं होगा अगर, तो उस सॉल्यूशन को आप क्या कह सकते हो, आइडियल सॉल्यूशन, ठीक है। मॉलिक्यूलर लेवल पे हम क्या कहेंगे, मॉलिक्यूलर लेवल का मतलब क्या है कि जो आप दो कंपोनेंट्स ले रहे हो ना, जो अलग-अलग जिनके मॉलिक्यूल्स हैं, उनमें इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन कैसी है।
इंडिविजुअल लेवल पे भी और आफ्टर मिक्सिंग भी। ठीक, देखो क्या कहते हैं, आइडियल सॉल्यूशन जो आपका दो कंपोनेंट्स का अगर हम लेके चले ए एंड बी, उसको हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं? Solution in which intermolecular interactions between components, between A and B, ठीक है, अलग अलग अगर हम ए और बी को अलग अलग लें, A and B are of the same magnitude as that of interactions at individual level. मतलब जो ए ए में यानी ए के मॉलिक्यूल में आपस में अट्रैक्शंस हैं, बी में आपस में उसके प्योर लेवल पे या प्योर कंपोनेंट में जो इंटरेक्शंस हैं वो सेम मैग्नीट्यूड की हो आफ्टर मिक्सिंग ऑल्सो, यानी कि ए और बी में जो मैग्नीट्यूड हो फोर्सेस का वही ए ए में और बी बी में हो। बट ऐसा पॉसिबल नहीं है ना, क्यों? क्योंकि हम बात कर रहे हैं chemistry की, हम बात कर रहे हैं केमिकल रिएक्शन की, तो इसीलिए कहा जाता है आइडियल सॉल्यूशन जरूरी नहीं है कि एग्जिस्ट करता हो। ठीक है, सो, इसीलिए कहते हैं कि practically no solution is ideal. हाँ, बट ये पॉसिबल है कि अगर आपकी जब सॉल्यूट की कंसंट्रेशन बहुत कम है, बहुत ही डाइल्यूट सॉल्यूशन है, तो हम ये मान सकते हैं कि वो सॉल्यूशन आइडियली बिहेव करेगा, वो सॉल्यूशन, वो मिक्सचर जो दो कंपोनेंट्स का होगा वो आइडियल सॉल्यूशन होगा। ठीक है, अब बात आती है कि कौन आइडियल सॉल्यूशन बनाएंगे। भाई जिनमें आपस में प्रेम प्यार होगा, जिन सब्सटेंसेस में जिनमें आपस में एक जैसे टाइप के स्ट्रक्चर्स या पोलैरिटीज होंगे, सेम काइंड ऑफ बिहेवियर होगा, उनका पेयर आपका बना सकता है। या उनका आप सपोज करो हम बात करें, जैसे दो कंपोनेंट्स की बात करें ना, इसलिए मैंने पेयर कहा, उन सब्सटेंसेस को हम कंसीडर कर सकते हैं कि वो आइडियल सॉल्यूशन बनाएंगे या नियरली आइडियल सॉल्यूशन बनाएंगे। ठीक है, फॉर एग्जांपल बेंजीन और टॉलवीन, एन हेक्सेन यानी नॉर्मल हेक्सेन, नॉर्मल हेप्टेन, ठीक, ethyl bromide and ethyl chloride, तो इनकी सेम काइंड ऑफ स्ट्रक्चर है, सेम काइंड ऑफ पोलैरिटीज है, इसलिए मान के चलते हैं कि ये हो सकता है नियरली आइडियल सॉल्यूशन बनाए। ठीक है, ये तो था आपका ideal solution. On the contrary अब देखो अगर हम दूसरी चीज देखें नॉन आइडियल सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, उसका रिवर्स, एक ऐसा सॉल्यूशन जो कि रॉयल्स लॉ को ओबे नहीं करेगा किसी भी कंडीशन में, आप मतलब कहीं ना कहीं आपका अगर आप अलग अलग लेवल पे ला रहे हो तो वो रॉयल्स लॉ को हमेशा ओबे नहीं करेगा। ठीक, दूसरी चीज कंडीशंस क्या हो जाएंगी, वहां पे आपका delta V mixing not equal to zero था, यहाँ not equal to zero, delta H mixing not equal to zero, मतलब चेंजेस आएंगे ही आएंगे जब आप दो कंपोनेंट्स को मिक्स कर रहे हो, हीट के लेवल पे चेंजेस, एंथैल्पी के लेवल पे, वॉल्यूम के लेवल पे। ओके, तो कंडीशन क्या हो गई, delta V mixing H mixing दोनों not equal to zero. For example मैंने लिया एच टू एस ओ फोर और वाटर को मिक्स किया, आपको पता है हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, तो हीट अगर रिलीज होगी एंथैल्पी में चेंज आएगा ही आएगा, हो सकता है वॉल्यूम में भी चेंज आए, राइट। तो हम ये क्यों हो रहा है, due to the formation of non ideal solution. ठीक है, मॉलिक्यूलर लेवल पे क्या कह देंगे, वहां पे देखो क्या था, वहां पे ए बी जो मॉलिक्यूल्स से मतलब जो आपस में कंपोनेंट्स की इंटरेक्शंस थी वो सेम मैग्नीट्यूड की थी, इंडिविजुअल लेवल पे भी जो आपके अगर कंपोनेंट्स आप कंसीडर करो, जैसे ए ए के बीच में और बी बी के बीच में, यहाँ पे ऐसा नहीं होगा। यहाँ पे क्या होगा, solution in which solute and solvent molecules interact with each other with a different magnitude और you can say different force than forces of attraction between those molecules at individual level. कि जब वो अपने प्योर स्टेट में होंगे उनमें आपस में जो फोर्सेज होंगी वो अलग मैग्नीट्यूड की होंगी, और आप आफ्टर मिक्सिंग दो कंपोनेंट्स को जब आप मिक्स कर दोगे उनमें जो फोर्स होगी वो डिफरेंट होगी, ठीक। तो ये हो गया नॉन आइडियल सॉल्यूशन। अब इसमें, इसमें भी आगे ना आपकी फर्दर टू टाइप्स हैं, वो हम डिटेल में डिस्कस करेंगे और वो बहुत इंपॉर्टेंट है actually ideal non ideal solution वाला, और जो इसका आगे सब टाइप्स आएंगी अभी मैं बताऊंगी, that is very important. उसका ग्राफ है, ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है और इस पर क्वेश्चन आपका एग्जाम में आता ही आता है, बोर्ड के लेवल पे भी और कॉम्पिटिशन लेवल पे भी उस पर क्वेश्चन जरूर आता है। गाइज आपको भी पीछे कुछ गाना सुन रहा है क्या? अगर सुन रहा है तो इग्नोर करना, क्योंकि आसपास कहीं शादियां हो रही हैं। अ, मैं इसीलिए मैंने माइक वगैरह एंड ऑल सारा कुछ सेट किया होता है। ये शायद थोड़ा सा हिल गया है, मुझे इसको ठीक करना चाहिए। एक्चुअली हाई नेक पहन लिया आज मैंने और वो माइक होपफुली सही वॉइस आ रही हो। हाँ, तो गाना जो बज रहा है उसको इग्नोर कर देना, क्योंकि शादियों के कारण कभी कोई गाना बज रहा है, कभी कोई बजा होता है, अलग अलग वैरायटी ऑफ गाने चले हैं, तो सीज़न है भाई, चला ही होगा, चलेगा ही। Okay, types of non ideal solution दो टाइप्स के हैं, मैंने कहा था ना, non ideal solutions showing positive deviation, और ऐसे ही क्या होगा, पॉजिटिव का उल्टा नेगेटिव डेविएशन। डेविएशन कहाँ से होगा? ऑब्वियसली आइडियल बिहेवियर से, कि जो उसका आइडियल लेवल हमने एक सेट कर रखा है वहां से डेविएट करेगा non ideal solution towards positive और टुवर्ड्स नेगेटिव, ठीक है। अब शुरुआत करते हैं, इसमें काफी सारे पॉइंट्स हैं, समअप हम करेंगे, बट आपको ध्यान से समझना है कि क्या-क्या पॉइंट्स हैं दोनों अलग-अलग टाइप्स में, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप दो कंपोनेंट को मिक्स कर रहे हो, एडिशन होने के बाद, चाहे आप कंपोनेंट ए को बी में डालो या बी को ए में, ठीक है, दोनों को जब आप मिक्सिंग कर रहे हो, पार्शियल प्रेशर किसी इंडिविजुअल कंपोनेंट का नॉर्मल से हमें ज्यादा मिलेगा। किस केस में? पॉजिटिव डेविएशन के केस में partial pressure of an individual component is found to be more than expected on the basis of Raoult's law. Clear है? और टोटल प्रेशर भी आपका ज्यादा आएगा, पार्शियल प्रेशर भी ज्यादा आएगा, टोटल प्रेशर भी किसी भी सॉल्यूशन का you will find that greater than that of the ideal solution. तो डेविएशन आ गई ना, ज्यादा है दोनों चीज, टोटल वेपर प्रेशर भी और पार्शियल प्रेशर भी किसी एक सिंगल कंपोनेंट का, तो टू-, कैसी हो गई? टुवर्ड्स पॉजिटिव डेविएशन हो गई। क्यों? क्योंकि वैल्यू आपकी आइडियल से ज्यादा आ रही है, ठीक है। इस तरह के बिहेवियर को हम क्या कह सकते हैं? Uh, solutions which are showing positive deviation from Raoult's law, ठीक है। अब बात आती है इनके बॉइलिंग पॉइंट्स पे। अब देखो वेपर प्रेशर ज्यादा आ रहा है, वेपर प्रेशर और बॉइलिंग पॉइंट इंटर रिलेटेड है, हमें पता है कैसे। Higher the vapour pressure lower the boiling point, inversely proportional हो गए। तो वेपर प्रेशर यहाँ पे अगर आपका इंक्रीज हो रहा है इंडिविजुअल कंपोनेंट का, टोटल वेपर प्रेशर भी, तो नॉर्मली से आपका वेपर प्रेशर अगर बढ़ गया तो बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, उतना ही कम हो जाएगा। तो हम क्या कह सकते हैं, boiling point of such solutions are Lower as compare to that of ideal solution. ठीक, ये हो गया। तो हम इसके लिए एक वर्ड आता है आपका मिनिमम बॉइलिंग पॉइंट एजियोट्रॉप्स। ये एजियोट्रॉप्स क्या है, दैट इज रियली इंपॉर्टेंट, क्योंकि एजियोट्रॉप्स आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, इनके ऊपर क्वेश्चन आता है। एजियोट्रॉप देखो, सपोज करो आप कोई लिक्विड है उसे आप बॉईल करते हो, उसका एक particular fixed melting point, sorry boiling point होगा ना, शार्प बॉइलिंग पॉइंट होगा। तो अगर कोई मिक्सचर, आप मिक्सचर के बारे में सोचो तो आप क्या सोचोगे, दो या दो से ज़्यादा कंपोनेंट्स हैं तो उसमें रेंज होनी चाहिए, है ना, प्योर लिक्विड की तरह तो बिहेव नहीं करेगा। बट एजियोट्रॉप में ऐसा ही है। एजियोट्रॉप आपका वो है जिसमें हम कहते हैं कि एक डेफिनेट कंपोजिशन है, है ना, और वो प्योर लिक्विड की तरह बिहेव करता है, उसका शार्प बॉइलिंग पॉइंट है, उसकी वैल्यू है पर्टिकुलर, ठीक है। तो the solution which acquires the property of boiling at a constant temperature and its composition remains unchanged, right. उसकी कॉम्पोजिशन चेंज नहीं होगी। वैसे तो देखो मिक्सचर है तो कॉम्पोजिशन चेंज होनी चाहिए थी, लेकिन प्योर लिक्विड की तरह बिहेव कर रहा है तो इसका मतलब उसकी कॉम्पोजिशन भी चेंज नहीं हो रही और उसकी प्रॉपर्टी क्या है, boiling at a constant temperature, ठीक। Liquid mixtures which distil without any change in composition, उसे हम क्या कह देते हैं, एजियोट्रॉप्स या एजियोट्रॉपिक मिक्सचर्स। ये पूरा आपका टॉपिक डिटेल में है, इस लेक्चर में तो नहीं कवर अप हो पाएगा, बट नेक्स्ट लेक्चर में हम एजियोट्रॉप्स का पूरा टॉपिक ही कवर करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मॉलिक्यूलर लेवल पे हम क्या कहेंगे, वहां पे देखो इक्वल था ना, सेम मैग्नीट्यूड था, यहाँ पे क्या आ जाएगा, ए बी मॉलिक्यूलर इंटरेक्शंस जो होंगी, इंटरेक्टिव फोर्सेस जो होंगी वो कैसी होंगी, लेस देन किसके कंपैरिजन में, प्योर कंपोनेंट्स के। अब ये लेस ही क्यों है, ये आपकी सॉल्यूट सॉल्वेंट मिक्स वाली है, ये सॉल्यूट सॉल्यूट या सॉल्वेंट सॉल्वेंट की है। ये लेस क्यों है, क्या आप इसको बॉइलिंग पॉइंट से कनेक्ट कर सकते हो? हमने क्या कहा, बॉइलिंग पॉइंट आपका कैसा है, लो, मतलब आसानी से उसके बॉन्ड्स ब्रेक हो जा रहे हैं, तभी बॉइलिंग पॉइंट जल्दी आ जा रहा है ना। वेपर वेपर प्रेशर ज़्यादा क्यों है, क्योंकि आसानी से वो वेपर्स में कन्वर्ट हो जा रहा है, यानी उनकी खुद की इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस कैसी हैं, कम है। इसीलिए ए बी मॉलिक्यूलर जो आपका दोनों कंपोनेंट्स का मिक्सचर है उसमें हम अगर बात करें मॉलिक्यूलर इंटरेक्टिव फोर्सेस आपस में मॉलिक्यूल्स की, वो कम है in comparison to pure components, ठीक। ये सारा केस आपका किसके आ, किसके अंडर आ रहा है, पॉजिटिव डेविएशन में। तो आपको सारे पॉइंट्स याद रखने पड़ेंगे। Vapour pressure, total vapour pressure ज़्यादा, पार्शियल प्रेशर सिंगल कंपोनेंट का ज़्यादा, बॉइलिंग पॉइंट कम, ठीक है। मॉलिक्यूलर इंटरेक्टिव लेवल्स जो आपके हैं, sorry molecular interactive forces A B की कम होगी in comparison to pure component. चार चीजें हो चुकी है हमारे पास। अच्छा, पांचवी मिनिमम बॉइलिंग पॉइंट एजियोट्रॉप्स, अभी हमने ये देखा ना मिनिमम बॉइलिंग पॉइंट एजियोट्रॉप्स, ठीक है। ये तो ये आपका डिफरेंस में काम आएगा, ठीक। तो अब हम करते हैं सारे point sum up. P A क्या है, partial pressure of single pure component ज्यादा है, कितने, रॉयल्स लॉ का फॉर्मूला था ना, इक्वल टू आता था, यहाँ मैंने ग्रेटर देन कर दिया। ऐसे ही बी कंपोनेंट के लिए, फिर टोटल के लिए, पी टोटल के लिए, टोटल आपका वेपर प्रेशर ज्यादा होगा इन दोनों की वैल्यूज से। एक्चुअली रॉयल्स लॉ पे ही बेस्ड है ना कि रॉयल्स लॉ जो ओबे करते हैं वो आइडियल सॉल्यूशन है, जो नहीं ओबे कर रहे वो आपके नॉन आइडियल हैं। तो रॉयल्स लॉ की कंसीडर करते हुए हमने ग्रेटर देन लोअर देन किया है, ठीक है। फिर आता है delta H mix, delta V mix, देखो पहले वाले केस में आइडियल में आपका इक्वल टू जीरो था, नॉन आइडियल में नॉन इक्वल टू जीरो था। नॉन इक्वल टू जीरो में पॉजिटिव डेविएशन में पॉजिटिव आ जाएगा कि आपकी इंथैल्पी की वैल्यू बढ़ रही है, वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, सो दोनों आपको क्या आ गया, पॉजिटिव। ठीक, एग्जाम्पल देख लो, एसीटोन प्लस कार्बन डाई, इसके एग्जाम्पल ना यार याद करने पड़ते हैं। मैंने खुद भी, मतलब आप कितना मर्जी सोचो ना कि अच्छा हाँ कुछ भी दिमाग लगा लो, अच्छा इसको ऐसे याद करें, थोड़े से क्रैमिंग भी आई जाती है। ऑब्वियसली आप कोई भी सब्जेक्ट जो पढ़ रहे हैं उसमें हम ये नहीं कह सकते कि कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग है, you can't say that, है ना। कॉन्सेप्ट क्लैरिटी होती है, बट समटाइम्स आपको रिटेन रखने के लिए फॉर्मूलाज हैं, कुछ भी है, कुछ चीज़ें एग्जाम्पल्स हैं, सब याद करना पड़ता है। So this is that kind of thing I would say कि आपको एग्जाम्पल याद ही करना पड़ेगा। Uh, हाँ, बट आप इससे कोरिलेट कर सकते हो, जैसे हमने कहा था ना कि जिनकी सेम काइंड ऑफ पोलैरिटीज या स्ट्रक्चर्स हैं वो आइडियल सॉल्यूशन बनाएंगे, तो यहाँ पे आप थोड़ा बहुत याद कर सकते हो कि सेम काइंड ऑफ स्ट्रक्चर या पोलैरिटीज नहीं होंगी, तो उससे आप थोड़ा बहुत कोरिलेट करके कर सकते हो, बट अदरवाइज ये एक ऐसी चीज़ है जो मैंने आपको बता दिया कि याद करनी पड़ेगी, ठीक है। अच्छा ओके, ये है आपका देखो ग्राफ। ग्राफ में अगर आप देख सकते हो तो आ, एक मिनट यहाँ से शुरू करती हूँ मैं। हमने एक्स एक्सिस पे मोल फ्रैक्शन शो किया है एंड वाई एक्सिस पे वेपर प्रेशर, ठीक है। अब यहाँ आप देख सकते हो X is equal to one, तो एक्स भी क्या है जीरो, यानी कि मोल फ्रैक्शन में दो कंपोनेंट्स हैं, यूनिटी होती है, दोनों का कॉम्बिनेशन यूनिटी होगा ना, इक्वल टू वन होगा यानी। तो अगर एक चीज जीरो है दूसरा वन है, यहाँ से जब हम इस साइड से इस साइड जा रहे हैं आपका ए की वैल्यू कम होती जा रही है, बी की, बी का मोल फ्रैक्शन यानी बढ़ता जा रहा है, तो यहाँ एक्स बी वन हो गया, एक्स ए जीरो हो गया। अब ये जो ब्लैक कलर की डॉटेड लाइंस हैं ये है आपका आइडियल बिहेवियर, ठीक है, ये आइडियल बिहेवियर का आपका ग्राफ है। ये रेड से जो हमने शो किया है दैट इज पॉजिटिव डेविएशन, इस लाइन से ऊपर आ रहा है, यहाँ पे भी इस लाइन से ऊपर, यहाँ पे भी इस लाइन से ऊपर, सो ये हमने क्या शो किया है, पॉजिटिव डेविएशन। आना चाहिए था आइडियल बिहेवियर ये, लेकिन आया टोटल जो आपका वेपर प्रेशर है ये वाली लाइन, ठीक है। और ये आप देख सकते हो दोनों साइड क्या है, प्योर कंपोनेंट्स के partial pressure P naught A P naught B कब होगा, जब मोल फ्रैक्शन उनके करस्पॉन्डिंग होगी, ठीक है। तो ये हमने एक तरह से ग्राफ शो किया आइडियल बिहेवियर डॉटेड लाइन से, पॉजिटिव डेविएशन सॉलिड लाइन से, रेड कलर की जो मैंने लाइंस ड्रॉ की हुई है, ठीक। इसी तरह से अब हमें पढ़ना है क्या, non ideal solution showing negative deviation. जो जो पॉजिटिव डेविएशन में पढ़ा है ना उसका सब कुछ उल्टा कर दो बस, ठीक। क्या शुरुआत करते हैं, पार्शियल वेपर प्रेशर इंडिविजुअल कंपोनेंट का कम हो जाएगा, टोटल वेपर प्रेशर कम हो जाएगा, हो गया ना, उसका उल्टा हो गया। अगला बॉइलिंग पॉइंट आपका वहां पे क्या था, मिनिमम बॉइलिंग पॉइंट एजियोट्रॉप्स था ना, बॉइलिंग पॉइंट आपका कम हो रहा था, यहाँ बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा, ठीक है। लोअर वेपर प्रेशर हायर, हाँ हायर बॉइलिंग पॉइंट, ये भी उल्टा हो गया। अच्छा उसके बाद अगला मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप्स, ठीक। मैं तो बोलती हूँ एक याद हो जाएगा तो दूसरा अपने आप याद हो जाएगा। नेगेटिव का मतलब ना ऐसे सोच लो, ऐसे कोरिलेट करो, नेगेटिव का मतलब कम, वैल्यू कम हो रही है, बस सब जगह लो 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 कर दो बस। वो अलग बात है कि ये जैसे आपका बॉइलिंग पॉइंट है ये आपको याद रखना पड़ेगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है वेपर प्रेशर के, तो ये हाई होगा, ठीक। अच्छा अगला आपका इंटरेक्टिव फोर्सेज, यहाँ पे जब ये बॉइलिंग पॉइंट हाई आ रहा है तो इससे हमें, मैंने इसलिए फोर्सेज आपको बॉइलिंग पॉइंट के साथ कोरिलेट करके बताई हैं कि अगर आपका देखो इंटरेक्टिव फोर्सेज आपकी जो इंटरमोलिकुलर फोर्सेज हैं ए बी कंपोनेंट में वो ज़्यादा होंगी, तो उसको बॉयल करवा पाना उतना ही मुश्किल होगा, ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी ना, ज़्यादा आप हीट एनर्जी दोगे तब जाके उसके मॉलिक्यूल्स बॉयल होंगे। तो ए बी की जो आपकी मॉलिक्यूलर के बीच में, मॉलिक्यूल्स के बीच में इंटरेक्शन फोर्सेज हैं, यानी कि सॉल्यूट सॉल्वेंट के बीच में, वो ज़्यादा होंगी, higher than in comparison to the pure components. Pure components में अपने आपस में जो आपकी फोर्सेज हैं उससे ज़्यादा होंगी, ठीक है। सारा रिवर्स हो गया उसका। अब बढ़ते हैं आगे, इसी तरह से इसका भी ग्राफ होगा और हम इसको सम अप करेंगे, ठीक है। तो जैसे हमने उसके केस में सम अप किया, यहाँ देखो सारा कुछ लेस कर दिया, partial pressure of component A less than B less than, total vapour pressure less than, delta H mixing negative, delta V mixing negative, सब कर दिया कम, कुछ भी ज्यादा नहीं है, सब कुछ कम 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 कम, ठीक है। So come and study. Example आपका हो गया, देखो H C L plus water, nitric acid plus water, है ना। तो अगेन रट्टाफिकेशन, मतलब मैं क्लियर कट बोलती हूँ यार, अगर कोई मुझसे ये कहेगा ना, सपोज करो बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं, स्टूडेंट्स भी टीचर्स भी, कि नहीं हमें ऐसे शो नहीं करना बच्चों के सामने कि कुछ रट्टा नहीं होता। मैं बोलती हूँ सच है यार, जहाँ रट्टा है है, ठीक है, जहाँ नहीं है वहाँ नहीं है, सीधी सी बात है। तो इसको याद कर लेना जितना हो जाए। मेरे से तो पूरी तरह से, मैं सच बताऊँ, अगर कोरिलेट करके हर चीज़, जो चीज़ याद नहीं होती ना उसका न्यूमोनिक्स बना के, हम कहते नहीं है कि शॉर्ट फॉर्म में कुछ ऐसे कनेक्ट करके याद करते हैं, हर चीज़ मैंने ऐसे की हुई थी। तो आप लोग भी ऐसे कर लेना अपने हिसाब से, कुछ भी कोई <laughs> डिपेंड करता है, कोई स्लैंग्स का यूज़ करके याद करता है, कोई कैसे मर्जी यूज़ करता है, तो इट डिपेंड्स ऑन यू कि आपको कैसे याद करना है, है ना। ग्राफ देखो उल्टा हो गया, वहाँ पे सब कुछ पहाड़ पे था, यहाँ पे ऐसे डेप्थ में आ गया है, सब कुछ नेगेटिव में चला गया आइडियल बिहेवियर से। डॉटेड लाइन आपकी आइडियल बिहेवियर थी, सॉलिड लाइंस आपकी क्या है, जो बोलते हैं नेगेटिव डेविएशन, ठीक है। बाकी सारा कुछ सेम है, each and everything. X naught A, X A आपका मोल फ्रैक्शन ए का यहाँ पे वन था, यहाँ एक्स बी का वन था, तो सारा कुछ सेम है, ईच एंड एवरीथिंग। हाँ यार एक चीज़ भूल गई, ये जो आपकी डिप आई है ना, ये है आपका मिनिमम बॉइलिंग पॉइंट एजियोट्रॉप्स, ठीक है। ये आपका जो मिनिमम बॉइलिंग पॉइंट आप शो करते हो ना वो है। ऐसे ही वहां पे आपका क्या था, मैक्सिमम वाला था, जो पहाड़ जैसा आ रहा था ना उसका मैक्सिमम पॉइंट कुछ होगा ना, वो था, वो वैल्यू थी आपकी, ठीक है, जो मोल फ्रैक्शन और वेपर प्रेशर के करस्पॉन्डिंग शो कर रहा था। अब इसका करते हैं डिफरेंस दोनों का, आइडियल नॉन आइडियल का। तो इंटरेक्शन कंपोनेंट्स के बीच में यहाँ पे सिमिलर है, है ना, and between components are similar. किसके कंपैरिजन में आप कहोगे, प्योर कंपोनेंट्स के साथ अगर कंपेयर करोगे। यहाँ पे क्या है, थोड़ी सी डिफरेंट है, कहीं ज्यादा कहीं कम। यहाँ देखो आपने नॉन आइडियल के केस में ना दोनों का कंबाइन करके लिखना है, पॉजिटिव नेगेटिव का इन जनरल लिखना है, दोनों में से किसी इंडिविजुअल का नहीं लिखना, ठीक। फिर बात आती है डेल्टा वी मिक्सिंग, ये मिक्सिंग होना चाहिए, Delta V mixing, delta H mixing. लगता है मुझे भूख लगी थी और उस टाइम मैं ये मिक्स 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 खा गई, हो सकता है लगी होगी भूख, इतना काम करती हूँ, मेहनत करती हूँ यार, <laughs> क्यों नहीं लग सकती। ओके, कंपोनेंट्स मिक्स करने के बाद डेल्टा एच सब कुछ मिक्स हो गया, डेल्टा एच मिक्स जीरो आ गया, डेल्टा वी मिक्स यहाँ जीरो आ गया, यहाँ नॉट इक्वल टू जीरो आ गया। तो रॉयल्स लॉ उसके बाद आपका यहाँ ऑब्वियसली ओबे कर रहा है, यहाँ ओबे नहीं कर रहा। तो ये तो मैंने जस्ट आपको एक्चुअली एक होता है ना, कई बच्चों को आदत होती है कि नहीं हमें इस तरह से डिफरेंस बिटवीन मिले तो अच्छे से तैयार हो जाता है, नोट्स प्रिपेयर हो जाता है, तो उस काइंड उस के लिए उन काइंड ऑफ बच्चों के लिए मैंने स्पेशली प्रिपेयर किया, ठीक है। तो ये एजियोट्रॉप्स नहीं बनाते आइडल सॉल्यूशन, ये याद रखना। और नॉन आइडल सॉल्यूशन आपके एजियोट्रॉप्स बनाते हैं। आपने दो टाइप के देखे, minimum boiling point, maximum boiling point, ठीक है। अब क्या रह गया, अब रह गया पॉजिटिव और नेगेटिव में डिफरेंस, है ना। वैसे तो देखो आप सारा कर चुके हो, चलो फिर भी कर लेते हैं। चलो तो जो पढ़ा है पॉजिटिव नेगेटिव में उसको पढ़ के यहाँ पे न्यूट्रल कर दो, ठीक है, मतलब दोनों को अप्लाई कर दो यहाँ पे, कहने का मतलब ये है, ठीक। इंटरेक्शंस यहाँ पे कंपोनेंट्स की लेस देन प्योर कंपोनेंट्स, है ना, जो आपकी इंटरेक्टिव फोर्सेस थी लेस देन थी, यहाँ ग्रेटर देन थी, दोनों मिक्स मिक्स यहाँ पॉजिटिव है, यहाँ मिक्स मिक्स नेगेटिव है, हल्दीराम मिक्सचर यहाँ नेगेटिव हो गया, पॉजिटिव हो गया। और वेपर प्रेशर आपका इंडिविजुअल जो है, मतलब पार्शियल प्रेशर कहना चाहिए, वो यहाँ पे ग्रेटर देन है इंडिविजुअल कंपोनेंट के लिए, यहाँ लेस देन है। टोटल के लिए भी सेम आपका है कि टोटल वेपर प्रेशर आपका यहाँ पे ग्रेटर देन होगा, यहाँ पे लेस देन होगा। मैंने पॉइंट लिखा नहीं हुआ है बट ऐड कर लेना, ठीक है ना, ऐड कर लेना अपने आप ही। ये मिनिमम बॉइलिंग पॉइंट एजियोट्रॉप्स बनाते हैं, ये कौन, पॉजिटिव डेविएशन वाले, और नेगेटिव डेविएशन वाले आपके मैक्सिमम बॉइलिंग पॉइंट एजियोट्रॉप्स बनाते हैं। और एक चीज़ और, जिनको बोर्ड का पेपर देना होगा ना एग्जाम में, जब आप आंसर शीट लिख रहे होगे वहां पे आप एक एक पॉइंट में ग्राफ भी ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है, और वो इम्पैक्ट आपका ज़्यादा देगा। आ, कहने का मतलब ये है कि जब एग्जामिनर पेपर चेक करता है ना, ग्राफ्स, डायग्राम्स, इक्वेशंस, इन सब चीज़ों पे बहुत ध्यान देता है। पूरा पेपर चेक करने का किसके पास टाइम है यार, वो बड़ा फटाफट फटाफट चेक करते हैं। तो उसमें आपकी जो मेन चीज़ें हैं ना वो आपको हाईलाइटेड, मतलब एक मुझे कहना चाहिए कि हाईलाइटेड वे में प्रेजेंट करनी चाहिए। जितना ज़्यादा आप करोगे इस तरह से प्रेजेंटेशन आपकी बेटर होगी। वो आंसर्स चेक करने में बहुत बार ऐसा भी होता है कि गलती पकड़ी नहीं जाती और फुल मार्क्स ही आ जाते हैं। सो ग्राफ ज़रूर बना देना जिनको पेपर देना है सब्जेक्टिव वाला। ऑब्जेक्टिव के लिए तो करना ही नहीं है, कुछ नहीं है, चार ऑप्शन में से एक पे क्लिक करना है, दैट्स इट, ठीक है। ओके, इसके आगे हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। इस लेक्चर के लिए पूरा आइडल नॉन आइडल सॉल्यूशन का हमारा टॉपिक कवर अप हो गया। नेक्स्ट में हम एजियोट्रॉप्स पढ़ेंगे और आगे न्यूमेरिकल्स वगैरह और बहुत कुछ है ना। इसके बाद इसमें हमारी I think colligative property start हो जाएगी, ठीक है। तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए रेगुलरली वीडियोस देखो। रेगुलरली जो भी मैं पढ़ाती हूँ उसको आम, मैं यही कहूँगी यार, मैं तो यही कहूँगी, मेरा तो चैनल है भाई, यही बोलूँगी, ऑब्वियस सी बात है, ये तो कभी नहीं कहूँगी कि मत आओ मत देखो, है ना। तो बट हाँ, जैसा कि आप लोग का रिस्पॉन्स मिला है उससे मुझे भी पता था कि हाँ ठीक है मैं पढ़ा लेती हूँ ठीक ठाक, बट आप लोगों के रिस्पॉन्स से लगता है कि यस मेरा पढ़ाया हुआ बच्चों को समझ में आता है तो अच्छा लगता है। बाकी कमेंट सेक्शन में बताना कैसा लगा कैसा नहीं। Again the same thing, like share subscribe ज़रूर करना यार, अपने दोस्तों से सब्सक्राइब करो, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करो। कमेंट सेक्शन में इंटरेक्टिव सेशन जो होता है ना एक तरह से, कि अगर आप कमेंट्स में आके जो भी है अपनी फीलिंग्स नहीं बताओगे तो थोड़ा सा तो लगता है कि पता नहीं समझ नहीं आ रहा या क्या हो रहा है। That's why आज थोड़ा सा मैं पहले लो फील कर रही थी, बट होपफुली इस वीडियो के निकलने के बाद आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर कुछ ना कुछ मेरी motivation के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर बोलोगे, जो भी आप कहना चाहते हो, है ना। एंड uh, क्योंकि एनर्जी जब तक आप खुद से नहीं फील करते, आप उसको कहते हैं ना, आप ट्रांसमिट नहीं कर पाओगे उतना। तो मेरी तो यहाँ एनर्जी ट्रांसमिशन जो हो रही है वो आपके जो कंटेंट मैं आपके लिए बनाती हूँ, पढ़ाती हूँ, उसी के फॉर्म में हो रही है, तो बस उसी के लिए कह सकते हैं। ठीक है जी, ओके, फिर मिलते हैं। ये मैं अ, अगले अगला लेक्चर तो हमारा इस वीक में आएगा प्लस वन का, मिलते हैं अगले हफ्ते, ठीक है। Okay, bye bye, take care and yes, keep unrolling the mystery of chemistry with myself Lorika, ठीक है। Keep loving me, keep supporting me as much as you can. So Instagram handles आप मेरे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ जाके देख सकते हैं क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, ठीक है। और हाँ, Facebook page, Facebook page and इस यूट्यूब चैनल का जो कम्युनिटी पेज है उसमें आप रेगुलर क्वेश्चंस डलते हैं, क्वेश्चंस ट्राई कर सकते हो। Facebook Page के क्वेश्चंस भी ट्राई कर सकते हो दोनों। अच्छा एक चीज़ और, दोनों के क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा डिफरेंट है। जो हम चैनल पे डालते हैं वो थोड़ा सा लेवल हाई होता है कहना चाहिए, और जो एफ बी पेज पे है वो थोड़ा सा ईजी होता है। ओवरऑल हम जनरल कंटेंट डालते हैं, तो फिर भी आप ट्राई कर सकते हो, नॉलेज ज़रूर बढ़ेगी, ज्ञान का भंडार कहीं से भी मिले उसको, उसको क्या करना कर लेना चाहिए था। वैसे मेरी हिंदी अच्छी नहीं है, उसको अर्जित कर लेना चाहिए, समथिंग काइंड ऑफ अपने आप फिल इन the blanks कर लेना, ठीक है। ओके, बाय बाय, फिर मिलेंगे, टाटा, टेक केयर।